हेलो गाइज, आप सभी का दोबारा से government jobs के यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों मैं बता देता हूं, हमारे चैनल पर डेली आपको गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड छोटी छोटी बड़ी से बड़ी पोस्ट का नोटिफिकेशन डेली देखने को मिलता है। और अभी कभी का लेटेस्ट अपडेट आप सभी के बीच में लेकर आया हूं। सीईटी की ब्रेकिंग न्यूज, बड़ी खुशखबरी आप सभी के बीच में है कि haryana में जो इसने भी सीईटी का पेपर दिया था उसके आंसर की कब आएगी, किस प्रकार से आएगी, अभी अभी आया है नहीं आया, सीईटी जिसको भी आंसर की देखनी है पूरी वीडियो देखना। किस प्रकार से आप haryana के जो एग्जाम में सीईटी हुआ था उसका आंसर की किस प्रकार से देख पाएंगे, इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल से बताऊंगा। अभी अभी की बड़ी खबर आप सभी के बीच में लेकर आया हूं। उससे पहले जो भी मेरे भाई और बहन हमारे चैनल पर पहली बार आए, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना। आपको इसी टाइप से जो भी बड़ी बड़ी न्यूज आती रहेंगी, बड़ी बड़ी खबरें आती रहेंगी, सीईटी से रिलेटेड छोटे बड़े अपडेट्स आएंगे, सारे यहाँ पर आपको रेगुलर देखने को मिलेंगे। haryana में डीसी रेट जॉब किसी विभाग के अंदर आएगी, haryana में कौशल रोजगार निगम की भर्ती आती रहती है, सारे अपडेट्स यहाँ पर आपको रेगुलर देखने को मिलेंगे। तो मेरे भाई और बहन अभी तक जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना। और haryana का जिसने भी सीईटी दिया था उसको आज 21 तारीख से लेकर 25 तारीख तक अपनी ओएमआर सीट देख सकता है। अगर किसी को भी अपनी ओएमआर सीट देखनी है कि मेरी ओएमआर सीट ये है, मैंने जो पेपर दिया था वो सच है या झूठ है, किसी की ओएमआर सीट में बदलाव हुआ है, किसी भी प्रकार का कुछ भी आपको लगता है तो अभी भी आप उस पर ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। पहली बात तो अपना टॉपिक ये क्लियर कर लें, 21 से 25 तारीख तक सभी एक बार अपना ओएमआर सीट देख लीजिए। जो अपने पेपर के टाइम गोले भर के आए थे वो ओएमआर सीट आप सभी के बिल्कुल साफ साफ देखने को मिल जाएगी। अभी जिसने भी पेपर दिया सीईटी के वो इस टॉपिक को बिल्कुल आसानी से कवर कीजिए। मात्र 2 मिनट में अपनी ओएमआर सीट को बिल्कुल स्क्रीनशॉट ले लेना और उसका आप बाद में 2 से 4 दिन के बाद में आपको आंसर की आने वाली है। आंसर की कब आएगी ये मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, किस डेट को आएगी। वहां पर अपने आंसर आप मैच कर लेना उस टाइम। जिसकी भी ओएमआर सीट अभी डिक्लेयर हो चुकी है, जिसको भी ओएमआर सीट देखनी है अपना ले लीजिए और वहां से स्क्रीनशॉट लेना। और स्क्रीनशॉट लेने के बाद जैसे ही आपका आंसर की रिलीज होता है तो अपना आंसर वहां पर मैच कर लेना। और दूसरी बात यह है, सीईटी का जो आंसर की है वो किस डेट को आएगा मेरे भाई और बहन, 25 तारीख तक आप इस तारीख को ओएमआर सीट देख पाएंगे और 26-27 तारीख को आपका जो सीईटी का जो आंसर की है वो देखने को मिलेगा। सबसे बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा ये चीज़। तो 26-27 तारीख को जैसे ही सीईटी का आंसर की डलेगा हमारे Telegram group में भी आपको देखने को मिल जाएगा और हमारे यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलेगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा Telegram group का लिंक प्रोवाइड कर रखा है, वहां पर हमारे ओल्ड स्टूडेंट भी ऐड है, वहां पर आप भी ऐड हो सकते हो। एक तो हमारे Telegram group में आपको 24 घंटे न्यू अपडेट्स देखने को मिलेंगे। दूसरी चीज, आपको फॉर्म भरते टाइम किसी प्रकार की कोई भी समस्या होती है, कोई भी लिंक नहीं मिलता है, कोई साइट में प्रॉब्लम है, कुछ भी समझ में नहीं आता है, तो आप हमें बेझिझक होकर टेलीग्राम पर मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। हमारी जो टीम है 24 घंटे में आपको रिप्लाई करेगी, जो भी आपकी प्रॉब्लम है उसका डायरेक्टली आपको सोल्यूशन दिया जाएगा। तो बिल्कुल भी आपको घबराना नहीं है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं, कुछ भी समझ में नहीं आता अपने छोटे भाई के पास आप मैसेज करके पूछ सकते हैं, आपका छोटा भाई 24 घंटे आपके सपोर्ट में है। ओके गाइस, तो अभी की अभी आप हमारे Telegram group को, चैनल को दोनों जगह आप सब्सक्राइब कर लेना। हमारे यूट्यूब चैनल को आप जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर आपको 24 घंटे जो भी छोटे बड़े अपडेट्स आएंगे सारे यहाँ पर आपका कवर किए जाएंगे। दूसरी चीज़, अपने आंसर की देखने के बाद सभी मेरे भाई और बहन जिसके भी 38 प्लस नंबर हैं, जिसको भी जनरल कैटेगरी को छोड़ के जिसके भी 38 प्लस नंबर हैं वो इसमें पास माना जाएगा। तीसरी चीज़, जनरल कैटेगरी के साढ़े सैंतालीस नंबर है, सैंतालीस पॉइंट पाँच नंबर अगर किसी के भी ऐड होते हैं, किसी के भी जुड़ते हैं, तो वो इस पेपर में पास माना जाएगा, सीईटी उसका क्वालिफाई माना जाएगा। ये आपकी बिल्कुल साफ साफ क्लियर हो गए होंगे। जिसके भी 38 प्लस नंबर है वो सीईटी क्वालिफाई है। जनरल कैटेगरी में जिसके भी साढ़े सैंतालीस नंबर है वो जनरल कैटेगरी से सीईटी क्वालिफाई माना जाएगा। ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी। और जब भी सीईटी का आंसर की ऑफिशियल नोटिस डलेगा तभी आपको यहाँ पर रेगुलर नोटिस उसी की उसी टाइम देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले सबसे फास्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। ये दो चार छोटी छोटी चीज़ें थी आप तक पहुंचानी थी, बिल्कुल आपके टॉपिक्स थे वो क्लियर करने थे। आंसर की आपकी 26 या 27 तारीख को आपके आंसर की आएगी, वो उस टाइम आपको बता दिया जाएगा। और अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, Telegram group में हमारा जो भी है वहां पर आपको देखने को मिल जाएगा, जो भी छोटे बड़े अपडेट्स आएंगे। और तीसरी चीज, आपके 38 प्लस जो भी नंबर जुड़ेंगे वो अपने कमेंट बॉक्स में जरूर जरूर आप बता सकते हैं। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अभी पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना। दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।